गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हमारा जो टॉपिक है वो है अपरदन। इससे पहले वाला जो टॉपिक मैंने समझाया था वो था अपक्षय। <clears throat> और अपक्षय होगा, अपक्षय की प्रक्रिया का ही अगला जो क्रम है वो है अपरदन। मैंने आपको बताया था कि किसी भी चट्टान का टूट फूट हो रही हो, चाहे वो ऋतुगत रूप से हो या आपका रासायनिक हो या आपका प्राणी वर्गीय हो, क्योंकि मैंने अपक्षय में आपको तीनों ही कारक समझाए थे। उनमें जो भी टूट फूट हो रही थी वो स्थैतिक थी। इसका मतलब जो भी मलबा या कंकड़ पत्थर इकट्ठे हो रहे थे वो स्थान विशेष पे हो रहे थे, लेकिन वो अपने स्थान विशेष पर ना रह के उनमें परिवहन हो जाए, मतलब वो गति कर जाए। अब गति किन कारकों से करेंगे आपको समझाने के लिए देखिए, ये कोई चट्टान है और चट्टान पे यहाँ चाहे तापीय हो रहा किसी भी कारण से अपक्षय हो रहा है और ये मलबा था, छोटे कंकड़ बड़े कंकड़ जो जैसा भी रूप है, क्योंकि हर जगह एक जैसे टूट फूट नहीं होती, कहीं ज़्यादा टूट फूट, कोमल चट्टान होगी तो ज़्यादा टूट फूट होगी क्योंकि कोमल है आसानी से टूट जाएगी, लेकिन कठोर होगी तो खरोंचे पड़ेंगी तो छोटे छोटे कण निकलेंगे। तो डिपेंड करता है वो चट्टान कैसी है। अब चट्टान के बाद जब हमें ये समझ में आ गया कि हमें किस रूप में वहाँ पे हमें मलबा मिलेगा, तो अगर ये मलबा यहाँ इकट्ठा है तब तक तो क्या है, ये अपक्षय है, लेकिन ये अपने स्थान से किन्हीं कारकों के माध्यम से यहाँ की अपेक्षा यहाँ पहुँच जाए तो क्या हो गई, इसमें गति हो गई ना, गति हो गई या इसका परिवहन, परिवहन का मतलब होता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना, यहाँ जाके पहुँच गया। तो जब इसमें गति क्रिया कर गई या परिवहन शब्द जुड़ गया तो वही क्या हो गया, आपका अपरदन हो गया। अब ये अपरदन किन किन कारकों से होता है, देखिए नदियों के द्वारा, हवा के द्वारा, हिमानी के द्वारा, सागरीय लहरों और तरंगों के द्वारा और भूमिगत, ये पांच मुख्य कारक हैं जिनके माध्यम से अपरदन की प्रक्रिया कार्य करती है। सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल हम डेफिनेशन की बात कर लें। अपक्षयित पदार्थ, मैंने कहा था ना अपरदन जब ही होगा जब अपक्षय से मलबा मिल जाएगा। अपक्षयित पदार्थ जब स्थानांतरित होते हैं तो यह प्रक्रिया क्या कहलाती है, अपरदन कहलाती है। अपरदन कैसी प्रक्रिया है, गतिक प्रक्रिया। गति कर ली मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पे चली गई। जैसे नदियाँ प्रवाही जल है, नदियाँ बहेंगी, मान लीजिए कोई नदी बह रही है, ठीक है, ये नदी बह रही है और बहने के साथ साथ यहाँ किनारे पे अगर कोई पत्थर है तो वो क्या करेगी, इन किनारे के पत्थर पानी जाएगा तो उसको चाहे वो घोलीकरण करे, रासायनिक प्रक्रिया कर सकती है, या उसको प्रहार करे तो टूट फूट होके मलबे को अपने संग बहा के आगे ले जाएगी, लेके जाती है ना, काफ़ी सारा मलबा ढोती है। तो वही प्रक्रिया क्या कहलाती है इसमें हमारा नदियों द्वारा अपरदन।
दूसरा है पवन। नदियों का तो आपको सीधे सीधे क्लियर है, किन क्षेत्रों में जहाँ नदियाँ होंगी वहाँ इस प्रकार का अपरदन आपको देखने को मिलेगा। दूसरा है पवन अपरदन। जो पवन अपरदन है आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है ये किन क्षेत्रों में होता है, मरुस्थलीय क्षेत्रों में, क्योंकि मरुस्थलीय क्षेत्रों में खुली जगह होती है, ठीक है, और खुली जगह होगी तो वहाँ पे क्या होगा, ये पांच कारकों के मैंने आपको बताया था। पवन जो होता है वो विशेष रूप से मरुस्थलीय क्षेत्रों में आपको ज़्यादा प्रक्रिया देखने को मिलेगी, क्योंकि मरुस्थलों में देखिए खुला क्षेत्र होता है, कोई ज़्यादा अवरोध नहीं होता। जहाँ अवरोध नहीं होता तो वह हवा को गति मिलती है और गति मिलने के कारण वो तेज़ी से उस क्षेत्र में तोड़-फोड़ का कार्य करती है। तो पवन अपरदन आते ही आप समझ जाइए इसका आंसर आपको कहाँ से रिलेट करना है, मरुस्थलीय क्षेत्रों से। अगर भारत के संदर्भ में बात करें तो आपको पता है थार का रेगिस्तान है, बाकी विश्व संदर्भ में जहाँ जहाँ मरुस्थल है वहाँ पवन अपरदन की प्रक्रिया आपको देखने को मिलेगी। तीसरा हिमानी, तो जिन क्षेत्रों में बर्फ होगी, अब मैंने आपको अपक्षय की प्रक्रिया में विशेष रूप से बताया था कि जो हिम क्षेत्र है वहाँ अपक्षय होता ही नहीं है, और यहाँ बात कर रहे हैं हिमानी, तो इसका मतलब पूर्णतः बर्फीला क्षेत्र नहीं, जहाँ बर्फ कुछ समय के लिए पिघलती है उन क्षेत्रों में ये प्रक्रिया देखने को मिलती है। सागरीय लहरें, सागर की तरंगें आपने देखी होगी कितनी तेज़ी से तट तक आती हैं, टकराती हैं, फिर वापस आती हैं। तो जो बार बार टकराती हैं, इतने तेज़ प्रेशर से टकराती हैं चट्टानों से, बहुत तेज़ आवाज़ होती है, उसके कारण भी काफ़ी टूट फूट होती है। भूमिगत जल, भूमिगत जल शब्द आते ही आपको क्या याद रखना है, चूना क्षेत्र। देखिए बिल्कुल क्लियर है आंसर, आपको दिमाग ही नहीं लगाना है। पवन अपरदन होगा मरुस्थलीय क्षेत्रों में। जल आपको समझ में ही आ रहा है, नदियाँ जहाँ जहाँ होंगी, हिमानी जहाँ हिम का क्षेत्र होगा, सागर जहाँ होगा, लेकिन भूमिगत जल रिलेट होता है चूना क्षेत्र में या कास्ट अपरदन से रिलेटेड होता है। कास्ट सॉरी कास्ट अपरदन से, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि किससे रिलेट करना है। भूमिगत जल आपको चूना क्षेत्र या कास्ट अपरदन भी कहते हैं, और पवन आपको मरुस्थलीय क्षेत्रों के बारे में अध्ययन के करके या उसके बारे में आपको लिखना है। अब इसमें ये अपरदन होता किन किन कारकों से है, जैसे हमने अपक्षय की बात की थी, ऋतु क्षरण के कारण, रासायनिक प्रक्रिया के कारण या प्राणी वर्गीय कारक, ये तीन कारकों के अंदर हमने अन्य उपकारक पढ़े थे। ऐसे ही अपरदन भी कई प्रक्रियाओं के माध्यम से होता है। उसमें पहली प्रक्रिया है हमारी अपघर्षण।
जब कोई प्रक्रम अपने साथ बालू, कंकड़, पत्थर इन पदार्थों को लेके आगे बढ़ता है तो इनके संपर्क में आने वाली चट्टानों में क्षरण होता है। यही प्रक्रिया कहलाती है अपघर्षण। मान लीजिए ये चट्टान है और यहाँ से मलबा ये चल रहा है, अब इसके क्षेत्र में ये सतह है, यहाँ पे भी छोटी मोटी चट्टानें होगी तो ये इनसे टकराएँगी ना, टकराएँगी तो टकराने से तेज़ी से गिरेंगी, उसके हिस्से को तोड़ेंगी। एक पत्थर को जब हम दूसरे पत्थर को तेज़ी से मारते हैं तो क्या होता है, वो वहाँ पे जाके उसको तोड़ता है। दूसरा है सन्निघर्षण। तो सन्निघर्षण की प्रक्रिया कब कार्य करती है? जब किसी भी प्रक्रम में बहने वाले कंकड़ पत्थर आपस में, मैंने कहा ना एक, एक पत्थर, सॉरी, एक पत्थर ये एक पत्थर और दोनों चल रहे हैं और लेकिन दोनों आपस में टकरा रहे हैं, तो टकराने के कारण एक दूसरे की बाहरी सतह को क्षति पहुंचाएँगे, क्षति पहुंचाएँगे तो मलबा भी तो आएगा निकल के, वो मलगा, मलबा भी धीरे धीरे इसके संग आगे खिसकता जाएगा। तो ये प्रक्रिया कहलाती है कौन सी, हमारी सन्निकर्षण। मतलब दो चट्टानों का या दो कणों का आपस में रगड़ खा के टूट फूट होना। उत्पाटन, ये ज़्यादातर प्रक्रिया जो होती है हिमानियों के मार्ग में आने वाली चट्टानें जब टूटती हैं तो उसे उत्पाटन कहते हैं। हिम पिघल रही है तो हिम पिघलने के जल के साथ साथ उसमें बड़े बड़े शिलाखंड होते हैं, इतने ठोस होते हैं कि वो जिस चट्टान से टकराएँगे उस चट्टान को भी तोड़ देते हैं। तो उछल उछल के टूट टूट के वो जो गिरता है उस प्रक्रिया को हम कहते हैं उत्पाटन। ये प्रक्रिया ज़्यादातर आपको विशेष रूप से ध्यान रखनी है, कहाँ होती है, हिमानी के क्षेत्र में होती है। कुछ क्षेत्र हमें ध्यान रखने होंगे कि कौन-कौन सी प्रक्रियाएं कहाँ कार्य करती हैं। नेक्स्ट है हमारा अपवहन, ठीक है। अपवहन का मतलब एक स्थान से पवन के द्वारा असंगठित चट्टानी कण जब अपने साथ बहाकर ले जाए तो उसे उस कहते हैं अपवहन। मैंने ये क्षेत्र कहाँ बताया था, मैंने मरुस्थलीय क्षेत्र आपको। अपवहन का मतलब अपने संग वहन मतलब वार भार लेके आगे बढ़ना या उड़ा के ले जाना। तो ये प्रक्रिया कहाँ देखने को मिलेगी आपको, मरुस्थलीय क्षेत्रों में। पांचवी है घोलन या संक्षारण। ये प्रक्रिया हमने देखी अपक्षय में भी पढ़ी थी, घोलन वाली रासायनिक प्रक्रिया से संबंधित है। तो घुलेगा क्या, देखिए ज़्यादातर घुलनशील चीज़ है वो है चूना, तो चूने वाले क्षेत्र में आपको देखने को मिलेगी। घोलन या संक्षारण की अगर हम बात करें, घुलनशील पदार्थ जैसे चूना पत्थर है, खड़िया है, डोलोमाइट है, अवसादी चट्टानें जो हैं, डायोराइट है। डायोराइट बनती है आग्नेय चट्टानों से। जब चट्टानों से अलग होकर ये छोटे छोटे कण जल में क्या हो जाए, घुलते हैं, तो उसे कहते हैं घोलन की प्रक्रिया या संक्षारण। यह प्रक्रिया ज़्यादातर भूमिगत जल और प्रवाही जल से सर्वाधिक होता है और विशेष रूप से मैंने आपको पहले ही मेंशन कर दिया था चूना क्षेत्रों में। चूना प्रधान क्षेत्रों में घोलन संक्षारण की क्रिया द्वारा इस प्रकार की आकृतियों का निर्माण होता है जिसे कास्ट स्थलाकृतियाँ कहते हैं। पांचवा कारक है हमारा जलदाव गति।
नदियों के जल के भार तथा गति से चट्टानों में होने वाला क्षरण जलदाब गति क्रिया से होता है। नदी देखिए अपने वज़न से चौंसठ गुना ज़्यादा वज़न का भार लेके चलती है, लेकिन कब तक? जब तक उसमें गति तीव्रता होती है। जैसे जैसे भार बढ़ता जाता है, नदी पे वज़न बढ़ता जाता है, उसकी गति क्या होती जाती है? कम होती जाती है। देखिए आपको अगर मैं कहूँ दो किलो वज़न लेके जाओ तो आप तेज़ चलोगे, वहीं मैं पाँच किलो कर दूँ तो हाथों पे वेट आएगा तो थोड़ा सा हमारी गति कम होगी। दस किलो कर देंगे तो चलने में हमारी हालत ख़राब हो जाएगी और वही बीस किलो होते ही हम आगे बढ़ ही नहीं पाएंगे। तो जैसे जैसे आप देखते हो जब नदी पर्वतीय क्षेत्रों से निकलती है तो इतनी तेज़ आवाज़ करती है कि लगता है कि कोई शोर हो रहा है, तो वहाँ पे वो गति इतनी तेज़ हो कि एक तो ढाल की प्रक्रिया काम कर रही है ऊपर से नीचे, तो तोड़फोड़ ज़्यादा करेगी। जैसे ही नदी मैदानी क्षेत्र में आती है बहुत चौड़े क्षेत्र में फैल जाती है और जितना चौड़े क्षेत्र में फैलेगी उसकी गति भी डिवाइड हो जाएगी, भार बढ़ता जाएगा क्योंकि ऊपर से लाए हुए कंकड़ पत्थर मिट्टी उनको वो ढोके लेके जा रही है, तो गति क्या हो जाएगी? कम। जैसे जैसे वो समुद्र की ओर बढ़ने लगती है, क्योंकि नदी का उद्गम और उसका आखिरी स्थान क्या होता है? समुद्र में जाके मिलना, वहाँ तक जाते जाते वो वज़न इतना ज़्यादा हो जाता है कि उसकी गति बहुत धीमी हो जाती है और अपने संग लाए हुए वज़न को वो किनारों पे डेल्टाई क्षेत्रों में छोड़ के तब जाके वो जो महीन कण होते हैं जो कि उसमें घुले रहते हैं सिर्फ उनको लेके वो समुद्र में गिरती है। तो इस प्रक्रिया के दौरान क्या होता है, एक दबाव होता है स्थल पे। अगर वो दबाव बना रहता है तो तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर दबाव हट जाता है उस क्षेत्र में क्या होती है, टूटन और अपरदन की प्रक्रिया कार्य करने लगती है। तो वही क्या होती है हमारी जलदाब या जलगति। अब आपको एक सिंपल उदाहरण के मान लीजिए किसी के घर के आसपास कोई पानी भरा हुआ है काफ़ी सालों से, मतलब हो गया उसके दस बीस साल हो गए, दस पंद्रह साल या मान लीजिए पाँच साल ही हो गए, पानी भरा है, कोई ध्यान ही नहीं दे रहा। या आपके घर के बगल में कोई प्लॉट है, प्लॉट खाली है जहाँ सारे बारिश का पानी पानी भरा रहता है, और आपके घर में जैसे ही वो पानी खाली किया जाए मोटरों लगा के, तो आप देखिए आपके घर में दरारें और चटकनें आने लगती हैं। क्यों आने लगती हैं? क्योंकि उस पानी ने उस, उस जगह अपना दबाव बनाया हुआ था जिससे वो जुड़े उकड़ जुड़े होते। जैसे ही दबाव हटा तो वहाँ खाली जगह हुई, खाली जगह होने के कारण वहाँ क्या होती है, दरारें और चटकन आने लगती हैं। तो फिर तो नदी क्षेत्र तो इतना बड़ा है तो सोचिए वो कितना ज़्यादा प्रभावित करेगा, हम तो एक छोटे से क्षेत्र की बात कर रहे हैं। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मुख्य रूप से अपरदन की प्रक्रिया में पांच कारक मुख्य रूप से उत्तरदायी होते हैं। पहला है अपना अपघर्षण, दूसरा सन्निघर्षण, सन्नी मतलब साथ साथ में, तीसरा उत्पाटन जो कि सिर्फ और सिर्फ हिमानी क्षेत्र में होता है, चौथा अपवहन जो कि सिर्फ पवन वाले अपरदन का कार्य है जो कि मरुस्थलीय क्षेत्र में आपको देखने को मिलता है, पांचवा है घोलन संक्षारण जो कि नदी के विशेष रूप से कास्ट या चूना प्रदेशों में आपको या खड़िया के क्षेत्र में, अवसादी चट्टानों के क्षेत्र में, डायोराइट के क्षेत्र में आपको देखने को मिलेंगी। लेकिन इनका अगर पर्टिकुलर आप क्षेत्र लिखोगे तो वो चूना प्रधान क्षेत्र होंगे। जैसे युगोस्लाविया का अपन बात करते हैं, वहाँ पे विशेष रूप से इसकी काफ़ी सारी स्थलाकृतियाँ देखने को मिलती हैं। तो चूना प्रधान क्षेत्र इसमें विशेष ध्यान रखना है। जलदाब और जलगति ये नदियों वाले क्षेत्र में आपको देखने के लिए मिलेगी। तो इस प्रकार हमारा ये अपरदन चक्र कंप्लीट होता है। अब इससे संबंधित हम थ्योरीज को पढ़ेंगे।